सो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम समझेंगे अपने आईसी कर्व के पार्ट सेकंड के बारे में। ऑलरेडी लास्ट पार्ट हम डिस्कस कर चुके हैं, इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कब होता है और उसकी बजट लाइन क्या होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है रवि कश्यप और आप देख रहे हैं इकोनॉमिक्स की 95 प्लस सीरीज। तो वेल स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे पार्ट सेकंड के बारे में जो कि इंडिफरेंस कर्व का है। लास्ट पार्ट में हमने डिस्कस किया था कि एमआरएस क्या होता है और इंडिफरेंस कर्व क्या होता है, ये और उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। आज हम जो डिस्कस करेंगे हमारे टॉपिक है आज के ये वाले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हमारे पास जो टॉपिक है वो है बजट सेट। बजट सेट, देखिए कहीं ना कहीं हमारा जो बजट है, कई बार हम वर्ड यूज करते हैं यार मेरा बजट नहीं है वो चीज लेने का, ठीक है। तो बजट सेट या बजट क्या होता है वो चीज हम यहाँ पे समझेंगे, फिर उसके बाद समझेंगे बजट लाइन क्या होती है। देखिए पहले मैं एक सिंपल एग्जांपल दे देता हूं, उसके बाद बुक के एग्जांपल पे चलेंगे हम। मान लीजिए हमारे पास दस रुपए हैं और हमें लेने हैं पेन और पेंसिल, ठीक है। पेन है दो रुपए का और पेंसिल है एक रुपए की। पेन है दो रुपए का, पेंसिल है एक रुपए की। अब आप मुझे ये बताइए कि इस दस रुपए में कितने पेन ले सकते हैं और कितनी पेंसिल। अब मैं आप कॉम्बिनेशन बना के दूं, अगर हम पांच पेन लें तो टू को फाइव से मल्टीप्लाई करा टेन हो गया, तो पेंसिल कितनी आ पाएंगी, जीरो। अगर हम चार पेन लें तो दो रुपए बच जाएंगे, चार दूनी आठ हो गया और दो रुपए बच गए, दो पेंसिल आ जाएगी क्योंकि पेंसिल एक रुपए की है तो दो आ जाएंगी। ऐसे ही तीन पेन ले लो तो भाई चार पेंसिल आ जाएगी, चार, और पेन अगर दो लो तो छह रुपए बच गए, छह रुपए की पेंसिल आ जाएंगी छह, और अगर एक पेन लो तो पेंसिल आ जाएंगी आठ, और जीरो लो तो आ जाएंगी दस। अब मैंने ये बना दिए हैं ग्रुप, मैंने ये बना दिया कॉम्बिनेशन। इन कॉम्बिनेशन को कहते हैं बजट सेट। अब मैं बता दूं बजट सेट डिपेंड हुआ, ये तीनों चीजें जो हमने निकाली हैं वो निकली हैं किससे, कंज्यूमर की कंज्यूमर इनकम से। इनकम क्या थी हमारी टेन रुपीस, और यहां पर प्राइस क्या था, प्राइस था हमारा पेन प्राइस टू रुपीस, दो रुपए, और पेंसिल का प्राइस जो हमारा था वो था एक रुपीस, ठीक है। आप यहां पर कोई एक एक्स वस्तु ले सकते हैं, एक वाई ले सकते हैं, ये समझ के भी कर सकते हैं। तो आपको दिख रहा होगा कि इन तीनों को ध्यान में रखकर ये सेट बना है। तो जब हम इस सेट को बना रहे थे तो वहां पर कहीं ना कहीं एक इक्वेशन को फॉलो कर रहे थे, जो बजट लाइन या बजट सेट की इक्वेशन है। क्या है वो इक्वेशन? ये है कि M is equal to P one X one plus P two X two, where जहां पर M शो कर रही है हमारी इनकम को, P1 शो कर रहा है price of first commodity, price of first commodity, ठीक है। X1 शो कर रहा है quantity of first commodity, Quantity of first commodity, commodity मतलब वस्तु। उसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे तो P2 की। P2 का मतलब यहाँ पर क्या है, P2 का मतलब है यहाँ पर प्राइस ऑफ सेकंड कमोडिटी, तो लिख लेंगे हम प्राइस ऑफ सेकंड कमोडिटी, साथ के साथ नोट भी कर सकते हैं आप। और X2 का मतलब है यहाँ पर आपका क्वांटिटी ऑफ सेकंड कमोडिटी, आप नोट कर सकते हैं। अब इस फॉर्मूले के बेस पर ही हमने ये कॉम्बिनेशन ड्रॉ करे हैं। कैसे, एक एग्जांपल के थ्रू आपको बता दूं। मान लीजिए ये वाला लीजिए, हमें कितने लेने हैं, चार पेन लेनी है और दो पेंसिल लेनी है। तो अगर इसको फिलअप करें तो हमारे पास है कितने, दस रुपये। पेन के प्राइस कितने हैं, दो रुपये, और पेन कितने लेते हैं, चार, ठीक है, और प्लस पेंसिल के प्राइस एक रुपये, और कितनी ली हमने यहाँ पर, दो, तो दो चौक यहाँ पे हो जाएगा आठ और ये आ जाएगा दो हो जाएगा कितना, दस, और ये देखिए अब बराबर आ रहा है। तो कोई भी बजट सेट है वो तीन चीजों पे डिपेंड होता है, बता दिया। एक तो कंज्यूमर की इनकम पे और प्राइस ऑफ द कमोडिटी, जो हम कमोडिटी यूज कर रहे हैं उनके प्राइसेस क्या है, ठीक है, ये चीज डिपेंड होती है कंज्यूमर की इन चीज बातों पर। अब मैं आपको बता दूं कि ये हो गई इसकी इक्वेशन, इसको भी आप नोट कर लीजिए। और ये इक्वेशन में जो वर्ड है या इनका मतलब क्या है ये मैंने आपको बता दिया। अब इसको नोट करने के बाद अगर इसी को ड्रॉ कर दिया जाए किसके ऊपर, ग्राफ के ऊपर, तो ये हमारी बन जाएगी क्या, बजट लाइन। तो चलिए ड्रॉ कर देते हैं इसको पहले मैं। देखिए अगर हम क्या करेंगे, इसको ड्रॉ कर देते हैं किस पर, एक ग्राफ पर। यहां पे आप ले लीजिए पेंसिल और यहां पे ले लीजिए, या पेन ले सकते हैं इधर, और इधर ले लीजिए पेंसिल। अगर आप पांच पेन ले रहे थे तो ये कितने थे, जीरो। उसके बाद अगर आपने पेन को कम किया, अच्छा फिर कितना कर, ये एक था पॉइंट, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये रहा, उसके बाद आपने पेन और कम करे, पेंसिल ये रही, और कम करे ये रहा, और कम करे ये रहा, तो जो लाइन आएगी कुछ वो बिल्कुल स्ट्रेट सी आएगी। ये हमारी होगी बजट लाइन। क्या बना सकते हैं, zero one two three four five. जब पांच पेन है तो पेंसिल कितनी है, जीरो। जब चार पेन है तो पेंसिल है कितनी, दो। जब तीन पेन है तो पेंसिल है चार छः आठ दस। ये डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन जो थे बजट सेट थे उसको हमने ड्रॉ कर दिया, तो ये जो बन गई हमारी, ये निकल के आई है क्या, बजट लाइन। और बजट लाइन बनी किससे, दोबारा से बता दूं equation, M is equal to P one X one plus, इनके बीच मल्टीप्लाई है, पी टू एक्स टू, ये ध्यान रखिएगा आप। उसके बाद आप, हमने ये एग्जाम्पल ले लिया, या दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मान लीजिए हमारी इनकम कितनी है, बीस रुपए, हम कितना ले सकते हैं, एम को ट्वेंटी ले लीजिए और एप्पल के प्राइस चार रखिए और ऑरेंज के प्राइस दो रखिए, ठीक है। और आप उसका कॉम्बिनेशन अपने आप बनाइए, मैंने आपको पेन वाला दिया है, आप अपने आप बनाइए। आपके पास कितने रुपए हैं, बीस रुपए हैं, और एप्पल के प्राइस आप चार रुपए मान लीजिए ईच, और ऑरेंज के मान लीजिए दो रुपए का ईच। तो आप पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनाइए क्या होगा, और उसको फिर डायग्राम पे ड्रॉ कीजिए तो आपको एक बजट लाइन बनती हुई नजर आएगी। उसके बाद आते हैं, आपको बता दूं कि ये जो हमने अब कॉम्बिनेशन बनाता है तो ये जो लाइन है ये कहीं ना कहीं रेशियो दिखा रही है प्राइस का। कौन सी वाली, ये क्योंकि वाई एक्सिस होता है और ये एक्स एक्सिस होता है, तो इनके रेशियो को डिनोट करती है क्या, ये बजट लाइन। किसके, दोनों प्राइस के रेशियो को नोट करती है या डिनोट करती है कौन सी, बजट लाइन। तो इसको हम प्राइस रेशियो भी बोल सकते हैं, जैसा कि नोट्स में दिया हुआ है। तो अब उसके बाद बात करते हैं, इस तो एक तरह से बजट लाइन का मतलब क्या हो गया, P X upon P Y. अब इसके बाद आ रहा है शिफ्ट ऑफ बजट लाइन, कि बजट लाइन शिफ्ट कब होती है। आपको बता दिया ये बजट लाइन एक सिंपल सी, इसको मैं रब करके इधर कर लेता हूं, सॉरी, इसको बजट लाइन को मैं क्या कर लेता हूं, इधर कर लेता हूं सिंपल तरीके से ये। अब ये बजट लाइन ऊपर नीचे दाएं बाएं कैसे होगी, तो देखिए यहां पे लिखा है change in income and change in price. अगर बायर की इनकम में चेंज आएगा, और ये सिंपल पहले लाइन ये थी बजट लाइन, इनकम बढ़ जाएगी तो उसका बजट बढ़ जाएगा, तो ये किस तरफ राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगी दोनों कमोडिटी के लिए। और अगर इनकम घट जाएगी तो ये left side, increase in income, और ये क्या है, डिक्रीज इन इनकम। क्लियर है? कब, जब इंक्रीज होएगी तो इस तरफ, डिक्रीज होएगी तो इस तरफ, इनकम में चेंजेस में दोनों में इफेक्ट पड़ेगा। दिक्कत प्रॉब्लम वहां पे, यहां से तीन केस निकल के आते हैं चेंज इन प्राइस से। चेंज इन प्राइस का मतलब सिंपल लेते हैं, एक बजट लाइन ये, ये हमारी एक्स और ये सॉरी ये हमारा वाई और ये एक्स। अब हम पेन पेंसिल की जगह हम एक्स वाई खेलते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए एक्स के प्राइस गिर गए, एक्स कमोडिटी के प्राइस गिर गए, तो आप ज्यादा खरीद पाएंगे या कम खरीद पाएंगे? उतने ही प्राइस में ज्यादा खरीद पाएंगे। Falls in the price of X goods good. अगर एक्स गुड के प्राइस गिर गए तो उसकी देखो बढ़ गया, और अगर एक्स प्राइस क्या हो जाए, बढ़ जाए, तो हम उसका क्या खरीद पाएंगे, कम खरीद पाएंगे। सेम लाइक इसमें क्या लिख देंगे, डिक्रीज या डिक्लाइन इन प्राइसेस। दूसरा बनाते हैं वाई के लिए, ये सिंपल एक बनी है नॉर्मल लाइन और ये ऊपर हो गई। कब हो गई, जब इसकी लाइन बढ़ गई, मतलब जब वाई कमोडिटी के प्राइस घट गए तो उसका बजट बढ़ जाएगा और ये लाइन ऊपर शिफ्ट हो जाएगी। और अगर इसके प्राइस इंक्रीज हो गए तो क्या हो जाएगी, ये नीचे हो जाएगी। दोबारा बता रहा हूं, अगर प्राइस गिर जाएंगे, मे बी अगर कल पीछे गलत बोल दिया हो ध्यान रखना, अगर प्राइस गिर जाएंगे तो बजट बढ़ जाएगा किसका, वाई का, और अगर प्राइस बढ़ जाएंगे तो बजट गिर जाएगा और ये नीचे आ जाएगी। और मान लीजिए दोनों के प्राइसेस में चेंज आ रहा है तो बजट लाइन ऐसे शिफ्ट होगी जैसे ये हुआ था, सेम लाइक कि अगर बजट लाइन देखिए ये पैरेलल है, अगर दोनों के प्राइस घट जाते हैं तो हमारा ये उस तरफ को शिफ्ट हो जाएगा बाहर की तरफ, और अगर दोनों के प्राइस क्या हो जाते हैं, इंक्रीज होते हैं, तो दोनों के लिए बजट क्या हो जाएगा, टाइट हो जाएगा, ये नीचे की ओर आ जाएगा। ये हो गया हमारा यहाँ पर क्या, shift in budget line different different situation में। अब उसके बाद डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक लास्ट है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम, कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कब होता है, वो लास्ट टॉपिक है, समझ लेंगे तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। तो चलिए वो भी समझ लेते हैं। देखिए हम समझने जा रहे हैं अब कंज्यूमर इक्विलिब्रियम, जो इस टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इक्विलिब्रियम। सबसे पहले वर्ड करते हैं इक्विलिब्रियम की बात, पहले बता चुका हूं। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम वो उस सिचुएशन को कहते हैं जब एक कंज्यूमर अपनी प्राइस को मार्केट डिमांड, मार्केट प्राइसेस पर, डिमांड नहीं प्राइसेस पर इस प्रकार खर्च करता है कि उसे क्या मिलता है, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन। अब यहाँ पर उसे कितनी कमोडिटी यूज करनी है, दो कमोडिटी कंज्यूम करनी है और सेटिस्फाई होना है। तो आपको एक सिंपल बताता हूँ। पहले तो एक नॉर्मल, दिस इज एक, this is IC curve first, this is IC curve two and this is IC curve three. According to properties of IC, जो आईसी जितना ज्यादा ऊंचा होगा वो हमें उतनी क्या देगा, सेटिस्फेक्शन देगा। तो इस हिसाब से तो हम किस पे रहेंगे, इस पे रहेंगे। मान लीजिए ये घर वाले आपको दे रहे हैं साइकिल, और यहाँ पे स्प्लेंडर, और यहाँ पर आपको बीएमडब्ल्यू की बाइक दिला दी, या आप गर्ल हैं तो आप कुछ और एक और कार ले सकते हैं, ठीक है, तो स्कूटी ले लीजिए। अब होता क्या है, सबको सेटिस्फेक्शन किसमें होगा भाई, तगड़ी वाली बाइक, तगड़ी वाली कार, ऑडी समथिंग मिले तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन यहाँ पर एक बीच में लाइन आ जाती है किस चीज़ की, ये आ जाती है हमारी बजट लाइन। अगर मैं सिंपल इसको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाऊं, शायद कंफ्यूजन ना हुई तो, ये हमारी बजट लाइन है। एक ये जा रहा है आईसी कर्व जिसमें सेटिस्फेक्शन बहुत ज़्यादा है, और एक आईसी कर्व ये जा रहा है जिसमें सेटिस्फेक्शन कम है, बजट लाइन से नीचे। मतलब एग्जांपल ये मान लो हमारा बजट है बाइक का, लेकिन हम साइकिल खरीद रहे हैं तो सेटिस्फेक्शन क्या मिलेगा, कम मिलेगा, वो जो कि बजट से भी नीचे आ रही है, सस्ती आ रही है, लेकिन सेटिस्फेक्शन क्या है, कम। और एक ऐसी चीज होती है जितना हमारा बजट होता है उतनी ही संतुष्टि देती है, वो होता है आईसी टू। तो सबसे पहली चीज समझ लीजिए, कंज्यूमर ना तो यहाँ जा सकता है ना यहाँ रहना पड़े जाएगा। देखिए आईसी थ्री पे वो ना जा सकता है और ना वो आईसी वन पे रहना चाहेगा। सो इस केस में वो करेगा क्या भाई, इस केस में वो ये करेगा कि वो आईसी टू पे बने रहेगा, क्योंकि वो किससे इंटरसेक्ट हो रही है, बजट लाइन से इंटरसेक्ट हो रही है, जहां पर कंज्यूमर काय में होता है, इक्विलिब्रियम में होता है। लेकिन इक्विलिब्रियम की आपको बता दूं दो सिचुएशन है या दो कंडीशन है। First, M R S is equal to P X of P Y.
ये हो गया price ratio. Price ratio denote करता है बजट लाइन को और एमआरएस शो करता है इस कर्व को। अगर अब मैं सिंपल सा भी एक इसको हटा दूं और इसको समझो तो इसको देखिए, ये बजट लाइन है और इसको समझिए, ये टच करना पड़ेगा भाई, हाँ। अब इधर देखिए जरा, इसको ऊपर भी हटा देते हैं, ये आईसी कर्व है। अगर बजट लाइन एमआरएस और ये बराबर है तो इस पॉइंट को बोलेंगे MRS is equal to P X upon P Y, जहां budget line, this is budget line, P X and P Y का ratio and MRS, this is MRS. अगर ये यहाँ पे इसको क्या कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है, तो ये पहली शर्त हो गई। और दूसरा शर्त है यहाँ पर एमआरएस कंटिन्यूअस डिक्लाइन, डिक्लाइन मतलब लगातार क्या हो रही हो, घट रही हो, ठीक है। अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होती हैं तो कंज्यूमर काय में होता है, इक्विलिब्रियम में होता है। इससे रिलेटेड आपको एक और चीज बता दूं, ये अगर ऐसा ना हो, मान लीजिए कंज्यूमर यहां पर है, तो आपको बता दूं यहां पर ये वाली कंडीशन है जिसमें वाई कमोडिटी ज्यादा है और एक्स की कम है, तो सिचुएशन क्या हो जाएगी, एमआरएस ज्यादा हो जाएगा, एमआरएस ज्यादा हो जाएगा किससे, पीएक्स और पीवाई से। देखिए यहां पर अब हमें ये देखो, ये हमारी बजट लाइन है और उधर से बहुत दूर जा रहा है एमआरएस, तो MRS marginal rate of substitution क्या है, ज्यादा है किससे, रेशियो से। अब हमें करना क्या पड़ेगा, हमें करना ये पड़ेगा, ये चीज एक्स कमोडिटी को बढ़ाना पड़ेगा, वाई को घटाना पड़ेगा, ताकि वो किससे इंटरसेक्ट हो जाएगा कि हमारी बजट लाइन से ये इंटरसेक्ट हो जाए। और जब ये इंटरसेक्ट हो जाएगा तो सिचुएशन आ जाएगी, और ये कंडीशन सिचुएशन आ गई तो कंज्यूमर काय में आ जाएगा, संतुलन में आ जाएगा, बैलेंस में आ जाएगा, इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। और एमआरएस तो लगातार डिक्लाइन हो ही रही है। तो बेसिकली आपको जब कंज्यूमर इक्विलिब्रियम दिखाना है तो आपको ये डायग्राम शो करके दिखाना पड़ेगा, ये दो कंडीशन समझानी पड़ेगी, तब जाकर एक कंज्यूमर काय में होता है, इक्विलिब्रियम में होता है। वेल, आज के टॉपिक में इतना ही, यहाँ पर खत्म होता है हमारा इंडिफरेंस कर्व चैप्टर। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, साथ ही डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं इसके नोट्स की नोट्स, जहां पे आपको इससे रिलेटेड कुछ थ्योरिटिकल पोर्शन भी मिल जाएगा। तो आज के लिए thank you, tata and bye bye.